नमश्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आप से लोलीनेस को खतम करने के लिए कुछ वेलीबूप मैं शेर के लिए जॉब के लिए यूस्कुल होगे लोलीनेस की जोगी दिक्कत है वो हमारी इंडियर सोसाइटी में बहुत बड़े लेवल पर फैली हुए है क्योंकि हमारे आसबस नेगेटिविटी बहुत बड़े लेवल पर पर प्रजेंट है लोलीनेस की शुरूबात एक थोड़ से होती है फिर वो थोड़ बेहिवेर में कर्वट होता है फिर वो एक्शन्स में कर्वट होता है चिट-चड़ापन, लोगों के सा जगड़ा करना कुछ हद तक लोलीनेस के ही कारण है जो पॉइंट्स मैंने आपको इस वीडियो में बता है उनको अपलाए करके आप लोलीनेस की दिकलों खत्म कर सकते है फस पॉइंट इन्वार्मेंट जैसा हमारे इन्वार्मेंट होता है डीप लेवल में हमारा बियेवर भी वैसा ही होता है अगर हमारे इन्वार्मेंट ऐसा है कि हमें बूस्ट कर सके अगर हम लोलीनेस को फिल कर रहे हैं हमें inspire करने वाला है अगर हमारा environment ऐसा है जिसमें अमारे interest की चीज़े present है तो हम loneliness की feeling को खतम कर सकते हैं for example अगर हमारा interest cricket में है तो हम cricketers के posture लगा सकते है या फिर अगर हमारा interest studies में है हम scientist के तवारा कहे गए thoughts को wall पर लगा सकते हैं अपने environment को अपने अनुगूल करके जिसमें हमारा interest है तो हम loneliness की दिकर को खतम कर सकते हैं second point जो आपको loneliness की दिकर को खतम बढने के लिए useful होगा वह है जादा time virtual world में ना बिताएं humans का deep behavior अच्छे से interact करने में है and pure human connection बढनाने में है जितना ज्यादा time हम internet को बिताएंगे उतना ही ज्यादा हम loneliness की दिकर के तरह बढ़ते जाएंगे technology and gadgets का invention हमारे use के लिवाय ना ही हमें खतम करने के लिए virtual world में हम जितना time बिताते हैं उतना ही हम reality से दूर होते जाते हैं technology and gadgets के इस्तेमाल हमें balance way में करना चाहिए ना कि उसको हमें इस्तेमाल करते जाना चाहिए जितना ज्यादा हम उसको इस्तेमाल करेंगे उतना ही हम lowliness की feeling की दर बढ़ते जाएंगे technology and gadgets के इस्तेमाल करें लेकिन in a balance way third point है take a break current situation में अगर हम अपनी life में किसी दिकत को face कर रहे हैं तो कुछ दिन का break लेकर के हम refresh होकर के presently जो परशानी हम face कर रहे हैं उसको अच्छे से ख़तम कर पाएंगे loneliness में भी अगर हम loneliness की feeling की तरफ बढ़ चुके हैं कुछ दिन का break लेगर के हम loneliness की feeling को आराम से कतम कर सकते हैं जब भी आप loneliness feel करें तो कुछ दिन के लिए अपनी life से break ले लीजिए और नई जगा जागर के उसका experience लीजिए explore करिए जितना ज़्यादा आप holiday पर जाएंगे नई चीज़ों को phase करेंगे उतना ही आपका mind develop होगा grow होगा नए experience को लेगा loneliness की तिकत को खतम करने के लिए आप किसी नई जगा जागर के loneliness की feeling को आराम से खतम कर सकते हैं fourth point loneliness की दिकत को खतम करने के लिए जो fourth point है वो है start learn something new इस point का मतलब यह है कि जब आप loneliness की दिकत को phase करें तो कुछ नया सीखना कुछ नया करना आपको loneliness की दिकत को खतम करने के लिए बहुत जागा useful है जो third point मैंने को बताया था किसी नई जगा जाने का वैसा ही कोई नई चीज करने का है जिससे आप loneliness की दिकत को खतम कर सकते हैं जब हम कोई ऐसी चीज करते हैं जिसको हमने कभी नहीं किया होता तो हमारा माइंड अल्ला तरीकी से काम करने लगता है जिसकी help से हम loneliness की दिकत को राम से खतम कर सकते हैं